जय हिंद फ्रेंड्स, मैं सौरभ झा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes पे। आज हम लोग सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट सवालों को देखेंगे। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप सेशन को अधिक से अधिक शेयर करें, क्योंकि आज का क्लास काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपके एग्जाम में सवाल पूछे जा सकते हैं। तो क्लास में सारे सवालों के आंसर कीजिएगा और आप लोग इधर उधर की बात नहीं कीजिएगा। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे आप लोग क्लास को सपोर्ट अवश्य कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास और देखते हैं हमारा पहला सवाल। किस संस्थान ने देश में सर्पदंश की घटना, मृत्यु दर, रुग्णता और सामाजिक आर्थिक बोझ की रिपोर्ट जारी की है? तो आंसर करेंगे किस संस्थान के द्वारा देश में सर्पदंश की घटना, मृत्यु दर, रुग्णता और सामाजिक आर्थिक बोझ की रिपोर्ट जारी की गई है? Option A AIIMS, option B ICMR, option C NITI Aayog, option D IMA. तो क्या आंसर होगा इस सवाल का आपको बताना है। तो याद रखिएगा आईसीएमआर के द्वारा देश में सांप के द्वारा काटे जाने की घटना, उससे होने वाले मृत्यु दर और उसका समाज पे आर्थिक रूप से क्या प्रभाव पड़ता है, इस पर एक रिपोर्ट जारी की गई है। ठीक है, तो याद रखिएगा आईसीएमआर ने देश में सर्पदंश की घटना, मृत्यु दर और सामाजिक आर्थिक बोझ की रिपोर्ट जारी की है। आंसर ऑप्शन नंबर बी ध्यान रखेंगे। वर्ष 2022 तक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के इतिहास में सबसे सफल गेंदबाज कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है और काफी आसान सवाल है। आपको बताना है 2022 तक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के इतिहास में सबसे सफल तेज गेंदबाज कौन है? Option A Jasprit Bumrah, option B James Anderson, option C Ravindra Jadeja, option D Ishant Sharma. Option सही आंसर क्या होगा? Option B James Anderson. आप सभी को पता है जेम्स एंडरसन इंग्लैंड के दिग्गज बल्लेबाज हैं। जो क्रिकेट देखते हैं उनको पता होगा कि जेम्स एंडरसन बहुत पहले से खेल रहे हैं जब सौरव गांगुली, सचिन तेंदुलकर वगैरह खेलते थे उस समय से ये खेल रहे हैं जेम्स एंडरसन। इंग्लैंड के फास्टर इंग्लैंड के फास्ट स्विम बॉलर हैं। तो आपको याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के इतिहास में सबसे सफल तेज गेंदबाज कौन बन गए हैं? जेम्स एंडरसन, ठीक है। और याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में तीसरा सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बन गए हैं? James Anderson. इससे पहले अनिल कुंबले ने 619 टेस्ट विकेट लिया था, तो अनिल कुंबले को पछाड़कर विश्व में तीसरे नंबर के गेंदबाज बन गए हैं टेस्ट में सबसे अधिक विकेट लेने वाले जेम्स एंडरसन। समझ में आया? तो एक तो सवाल ये पूछ सकता है कि टेस्ट में तीसरा सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बन गए हैं? जेम्स एंडरसन, ठीक है, अनिल कुंबले को पछाड़कर। इसके अलावा क्वेश्चन बन सकता है कि इतिहास में सबसे सफल तेज गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो James Anderson, option number B, England के खिलाड़ी, याद रखिएगा, ठीक है। अब यहां से कुछ इंपॉर्टेंट सवाल आप याद रख सकते हैं, जैसे आपसे पूछा जा सकता है, ध्यान दीजिएगा, बीसीसीआई की स्थापना कब की गई थी? बहुत बार ये सवाल पूछा गया है कि बीसीसीआई की स्थापना कब की गई थी, ठीक है। तो याद रखना है बीसीसीआई की स्थापना 1928 में की गई। कब किया गया? 1928 में बीसीसीआई की स्थापना की गई और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में है। याद रखिएगा बीसीसीआई का हेडक्वार्टर मुंबई में है। और एक इंपॉर्टेंट सवाल बन सकता है, बीसीसीआई के पहले अध्यक्ष कौन थे? ठीक है, ये सवाल आप बताएंगे अगर आपको पता होगा तो। बीसीएस बीसीसीआई के पहले प्रेसिडेंट कौन थे? याद है तो बताएं, बीसीसीआई के पहले प्रेसिडेंट कौन थे? तो याद रखना है बीसीसीआई के जो पहले प्रेसिडेंट थे अनुदान गोवन। नाम याद रखना है अनुदान गोवन, ठीक है, अनुदान गोवन, ठीक है। तो बीसीसीआई के पहले प्रेसिडेंट अनुदान गोवन, बीसीसीआई की स्थापना 1928, हेडक्वार्टर मुंबई। अगला इंपॉर्टेंट सवाल यहां पे आप ध्यान दीजिएगा, आपसे पूछेगा अंडर 19 एशिया कप जो हुआ था आठवीं बार किसने जीता है? तो इस सवाल को आप लिख लीजिएगा, श्रीलंका को हराकर आठवीं बार अंडर 19 विश्व कप का खिताब जीता है भारत, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट सवाल है, श्रीलंका को हराकर आठवीं बार, कितनी बार? आठवीं बार भारत जीता है अंडर 19, ठीक है, आठवीं बार अंडर 19 एशिया कप, याद रखिएगा अंडर 19 एशिया कप, ठीक है, अंडर 19 एशिया कप कौन जीता? भारत। तो श्रीलंका को हराकर आठवीं बार अंडर 19 एशिया कप कौन जीता है? भारत, ठीक है। तो अंडर 19 एशिया कप जीता भारत ने, कितनी बार? आठवीं बार। किसको हराकर? श्रीलंका को हराकर, याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा और एक सवाल आप याद रखिएगा, आपसे पूछ सकता है टी ट्वेंटी क्रिकेट में 400 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी, याद रखिएगा रोहित शर्मा टी ट्वेंटी क्रिकेट में 400 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज हैं। ओपनिंग करते हैं तो टाइम भी ज़्यादा मिलता है उनको, तो इस सवाल का आंसर याद रखिएगा। इसके अलावा एक सवाल और पूछ सकता है कि कौन सा ऐसा क्रिकेट खिलाड़ी है जो कि हाल ही में टेस्ट मैच में एक पारी में सभी 10 विकेट लेने का श्रेय उनको मिला है? तो आप जानते होंगे न्यूजीलैंड के एजाज पटेल खिलाड़ी हैं। न्यूजीलैंड के एजाज पटेल ने टेस्ट मैच में एक ही पारी में सभी 10 विकेट लिए थे भारत के खिलाफ। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछ सकता है, ठीक है।
अगर आपसे पूछे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी, तो आपको पता होगा राशिद खान। याद रखिएगा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? राशिद खान, याद रखेंगे। ठीक है, एक और सवाल लिख लीजिए, टी ट्वेंटी क्रिकेट में तीन हजार रन बनाने वाले, टी ट्वेंटी क्रिकेट में टी ट्वेंटी क्रिकेट में तीन हजार रन बनाने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज। ठीक है, तीन हजार रन बनाने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज। ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है, तो आप लोग जानते ही होंगे विराट कोहली। तो याद रखना है टी ट्वेंटी क्रिकेट में तीन हजार रन बनाने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? विराट कोहली, याद रखिएगा। ठीक है, तो टी ट्वेंटी क्रिकेट में तीन हजार रन बनाने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज विराट कोहली, याद रखिएगा। एक और सवाल आपसे पूछ सकता है, बाएं हाथ के गेंद बाएं हाथ के बल्लेबाजों को टेस्ट क्रिकेट में दो सौ बार आउट करने वाले विश्व के पहले गेंदबाज कौन बने हैं? रविचंद्रन अश्विन। ठीक है, यानी लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज को टेस्ट क्रिकेट में दो सौ बार आउट करने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? रविचंद्रन अश्विन, याद रखिएगा। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। इस सवाल को याद रखिएगा, टी ट्वेंटी क्रिकेट में तीन हजार रन बनाने वाला विश्व का पहले बल्लेबाज विराट कोहली, याद रखिएगा। ठीक है, शिक्षा बोर्डों की सभी आकलन संबंधी सूचनाओं के लिए राष्ट्रीय एकल खिड़की स्रोत का नाम क्या है? Option A Nipun, option B stars, option C Parakh, option D Kalam. तो याद रखना है, शिक्षा बोर्डों की सभी आकलन संबंधी सूचनाओं के लिए राष्ट्रीय एकल खिड़की स्रोत का नाम परख रखा गया है। क्या रखा गया है? परख, ऑप्शन सी। ठीक है, तो शिक्षा बोर्डों की सभी आकलन संबंधी सूचनाओं के लिए राष्ट्रीय एकल खिड़की स्रोत का नाम परख, ऑप्शन सी रखा गया है। मिखाइल गोर्बाचेव, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? तो फटाफट आंसर करेंगे, मिखाइल गोर्बाचेव जिनका हाल ही में निधन हो गया वह किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? Option A Ukraine, option B Russia, option C Belarus, option D Bulgaria. तो इस सवाल का सही आंसर आपके हिसाब से क्या होगा, उसको आपको आंसर करना है। तो याद रखिएगा सही आंसर होगा रशिया। क्या होगा आंसर? रशिया। तो मिखाइल गोर्बाचेव रशिया के पूर्व राष्ट्रपति थे जिनका हाल ही में निधन हो गया, ठीक है। तो याद रखिएगा रूस के पूर्व राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचेव का हाल ही में निधन हो गया है। अब यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट सवाल आप देखिएगा जो आपके एग्जाम में पूछ सकता है। जैसे आपसे पूछ सकता है वेद मेहता का हाल ही में निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे वेद मेहता? तो वेद मेहता का संबंध किस क्षेत्र से था आपको बताना है। इसके अलावा आपको बताना है कमला भसीन, कमला भसीन का निधन हो गया, यह किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? कमला भसीन किस क्षेत्र से जुड़ी हुई थी? तो कमला भसीन याद रखना है लेखिका थी, कवयित्री थी, तो लेखिका कमला भसीन जी का निधन हो गया है, याद रखिएगा। वेद मेहता उपन्यासकार, याद रखेंगे उपन्यासकार वेद मेहता जी का भी निधन हो गया है, इंपॉर्टेंट सवाल। इसके अलावा पूछ सकता है कि एक फुटबॉल के गोलकीपर थे शंकर सुब्रमण्यम नारायण, इनका भी निधन हो गया है, तो इस चीज को भी आप लिख लीजिएगा, शंकर सुब्रमण्यम नारायण, शंकर सुब्रमण्यम, शंकर सुब्रमण्यम नारायण, शंकर सुब्रमण्यम नारायण जी का निधन हो गया है, यह गोलकीपर थे फुटबॉल में, ठीक है। तो इस सवाल को आप याद रखिएगा, गोलकीपर फुटबॉल, फुटबॉल के गोलकीपर, फुटबॉल के गोलकीपर शंकर सुब्रमण्यम नारायण का निधन हो गया है, ठीक है। और यहाँ से कुछ और नाम आप याद रख सकते हैं अगर आपको पूछ सकता है, जैसे बांग्लादेश के पूर्व प्रधानमंत्री थे जिनका निधन हो गया है, तो मौदूद अहमद पूछ सकता है, मौदूद अहमद का निधन हुआ है, यह किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे, ठीक है। तो याद रखिएगा मौदूद अहमद बांग्लादेश के पूर्व प्रधानमंत्री का निधन हुआ है, बांग्लादेश के पूर्व पीएम, ठीक है, बांग्लादेश के पूर्व पीएम। बांग्लादेश कब आजाद हुआ था? उन्नीस सौ इकहत्तर में, पता होगा। तो बांग्लादेश के पूर्व पीएम मौदूद अहमद का निधन हुआ है, याद रखिएगा, ठीक है। उन्नीस सौ इकहत्तर में बहुत सारा इंसिडेंट हुआ था, उन्नीस सौ इकहत्तर में याद रखिएगा बांग्लादेश आज़ाद हुआ था, उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी को भारत रत्न मिला था, ठीक है, समझ में आया। तो याद रखिएगा उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी को भारत रत्न मिला था, उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश आज़ाद हुआ था, उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध भी हुआ था, ठीक है। तो मौदूद अहमद बांग्लादेश के पूर्व प्रधानमंत्री का निधन हो गया। और यहाँ से क्या याद रखेंगे, एक और सवाल याद रखिएगा, जैसे पूछ सकता है पंडित देबू चौधरी, पंडित देबू चौधरी जी का निधन हो गया है, यह किस क्षेत्र से संबंधित थे आपको बताना है। पंडित देबू चौधरी, पंडित देबू चौधरी सितार वादक, ठीक है, पंडित देबू चौधरी का हाल ही में निधन हो गया, ये किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो सितार वादक, ठीक है, इस सवाल को आप याद रखिएगा, सितार वादक, ठीक है। तो पंडित देबू चौधरी का हाल ही में निधन हो गया, जो कि सितार वादन से संबंधित थे। अगला इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पे आपसे पूछ सकता है, ध्यान दीजिएगा कि पापुआ न्यू गिनी के पहले प्रधानमंत्री थे एक, जिनका हाल ही में निधन हो गया, उनका नाम क्या था? माइकल, पूछ सकता है माइकल सोमारे, याद रखिएगा, पूछेगा माइकल सोमारे का हाल ही में निधन हो गया, यह किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे? तो पापुआ न्यू गिनी, पापुआ न्यू गिनी के पहले प्रधानमंत्री, ठीक है, पापुआ न्यू गिनी के पहले पीएम थे जिनका निधन हो गया। तो पापुआ न्यू गिनी के पहले पीएम कौन थे? माइकल सोमारे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, याद रखिएगा, ठीक है। तो इस तरह का सवाल आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए आप याद रखिएगा। चलिए अब अगला सवाल हम लोग देख लेते हैं। रक्षा मंत्रालय द्वारा किस जहाज निर्माता कंपनी को ग्रीन चैनल प्रमाणन से सम्मानित किया जाएगा? Option A Goa shipyard, option B Cochin shipyard, option C Garden Reach ship builders and engineers, option D Mazagon dock ship builders. तो इसका सही आंसर क्या होगा? याद रखेंगे Garden Reach ship builders and engineers company को, ये जो कंपनी है जहाज निर्माण करती है, याद रखिएगा गार्डन रीच शिप बिल्डर्स नाम से ही पता चल रहा है देखिए, तो Garden Reach ship builders and engineers ये एक जहाज निर्माता कंपनी है और इसी कंपनी को ग्रीन चैनल प्रमाणन से सम्मानित किया गया है रक्षा मंत्रालय द्वारा। तो याद रखेंगे रक्षा मंत्रालय द्वारा Garden Reach ship builders and engineers company को ग्रीन चैनल प्रमाणन से सम्मानित किया गया है। आंसर ऑप्शन सी, ठीक है। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट सवाल आपसे हम पूछ रहे हैं, उस सवाल का आंसर आपको करना है, ठीक है। आंसर करेंगे फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक के लेखक कौन है? इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत बार ये सवाल पूछ दिया गया है कि fearless gover fearless fearless governance, ठीक है, फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक के लेखिका कौन है? तो याद रखिएगा डॉक्टर किरण बेदी, ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है, किरण बेदी, ठीक है। तो फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक की लेखिका कौन है? तो किरण बेदी। अगला इंपॉर्टेंट सवाल आपसे पूछ सकता है कि महिला एशिया कप 2022 का खिताब किस देश ने जीता? बताएंगे महिला एशिया हॉकी कप, ठीक है, नहीं तो ऐसे तो एशिया कप क्रिकेट में भी होता है, तो याद रखिएगा महिला एशिया हॉकी, ठीक है, महिला एशिया हॉकी कप 2022 किसने जीता? इंपॉर्टेंट सवाल है, जापान ने जीता, ठीक है, जापान ने जीता। तो महिला एशिया हॉकी कप 2022 कौन जीता? तो याद रखिएगा जापान जीता, इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट सवाल आपको बताना है, किसान जवान सम्मान दिवस कब मनाया जाता है? क्योंकि ये अभी हाल ही में इसको शुरू किया गया है, तो इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछ सकता है किसान जवान सम्मान दिवस, किसान जवान सम्मान दिवस कब मनाया जाएगा, कितना तारीख को मनाया जाएगा? तो याद रखना है 17 सितंबर, ठीक है, 17 सितंबर को किसान जवान सम्मान दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाएगा। तो 17 सितंबर किसान जवान सम्मान दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए।
विश्व नारियल दिवस 2022 का विषय क्या है? आंसर करेंगे विश्व नारियल दिवस 2022 का विषय क्या है? ऑप्शन ए बेहतर भविष्य और जीवन के लिए नारियल उगाना, ऑप्शन बी नारियल के पोषण संबंधी लाभ, ऑप्शन सी नारियल की सतत प्रकृति, ऑप्शन डी नारियल का सेवन और कुपोषण को खत्म करना। ठीक है, तो अच्छा सवाल है, विश्व नारियल दिवस 2022 का थीम क्या था आपको बताना है। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का आपका सही आंसर होगा। ठीक है, पूछे अगर विश्व नारियल दिवस का थीम क्या था तो याद रखिएगा विश्व नारियल दिवस 2022 का थीम था growing coconut for a better future and life, बेहतर भविष्य और जीवन के लिए नारियल उगाना विश्व नारियल दिवस 2022 का थीम था। ठीक है, तो विश्व नारियल दिवस 2022 का थीम था बेहतर भविष्य और जीवन के लिए नारियल उगाना, ऑप्शन नंबर ए याद रखेंगे। अब यहां से कुछ इंपॉर्टेंट थीम आपको याद रखना है जो एग्जाम में पूछ सकता है। ठीक है, जैसे आपसे पूछ सकता है राष्ट्रीय युवा दिवस 2022 का थीम। राष्ट्रीय युवा दिवस आप जानते हैं कब मनाया जाता है? 12 जनवरी को। राष्ट्रीय युवा दिवस 2022 का थीम, ठीक है, राष्ट्रीय युवा दिवस 2022 का थीम क्या था? एक तो याद रखना है राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है, 12 जनवरी को। ठीक है, स्वामी विवेकानंद जी को याद करते हुए। अब इसका थीम क्या था तो याद रखिएगा it's all, it's all in the mind, it's all in the mind, क्योंकि राष्ट्रीय युवा दिवस का थीम पूछा जाता है एग्जाम में, तो याद रखिएगा राष्ट्रीय युवा दिवस 2022 का थीम था it's all in the mind. ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट सवाल बन सकता है आपका अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2022 का थीम। पहला सवाल बनेगा कि अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखना है 24 जनवरी। ठीक है, और 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस भी मनाया जाता है। आपको पता होगा कि 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस भी मनाया जाता है। तो 24 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है और इसका थीम क्या था वर्ष 2022 में? इंपॉर्टेंट सवाल है, चेंजिंग कोर्स, इसको लिख लीजिएगा, changing course transforming education, changing course transforming education, important है इसलिए ये लिखा रहे हैं। ठीक है, पहले भी आपको पढ़ा चुके होंगे, तो याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2022 24 जनवरी को मनाया गया और इसका थीम था चेंजिंग कोर्स ट्रांसफॉर्मिंग एडुकेशन। अगला इंपॉर्टेंट सवाल यहां से आपका बन सकता है, विश्व राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस का आपसे पूछ सकता है कि राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस का थीम क्या था, इंपॉर्टेंट बन सकता है। राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस बताएंगे, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 2021 का थीम, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 2021 का थीम क्या था? पहला सवाल, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? 29 जून। याद रखिएगा, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 29 जून को मनाया जाता है। और 29 जून 2021 का थीम क्या था? भुखमरी की समाप्ति। याद रखिएगा, भुखमरी की समाप्ति, खाद्य सुरक्षा प्राप्त करना, ये जो है आपका 2021 का राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस का थीम था। और 2022 राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस का थीम क्या था, ये आपको कमेंट करना है, ठीक है। इसके अलावा अब यहाँ से कुछ और सवाल पूछ सकता है, जैसे आपसे पूछ सकता है, ध्यान दीजिएगा, विश्व आर्द्र भूमि दिवस, ठीक है, विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2022 का थीम, विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? आर्द्र भूमि दिवस 2 फरवरी को। तो विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2022 का थीम क्या रखा गया था, ठीक है। तो याद रखिएगा, विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2022 का थीम क्या था? Wetland action for people and nature, ठीक है, wetland wetlands action for people and nature, ठीक है, wetland action for people and nature विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2 फरवरी 2022 का थीम था, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए ताकि और भी बच्चे क्लास में आ सकें और क्लास का लाभ उठा सकें। 2022 में किस महीने से मासिक जीएसटी राजस्व 1.4 लाख करोड़ रुपए से ऊपर रहा है? 2022 में किस महीने से मासिक जीएसटी राजस्व 1.4 लाख करोड़ रुपए से ऊपर रहा है? तो आपका सही आंसर क्या होगा? मार्च, ठीक है। तो मार्च 2022 से मासिक जीएसटी राजस्व 1.4 लाख करोड़ रुपए से ऊपर रहा है, याद रखिएगा। किस राज्य सरकार ने 17 सितंबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? आपको बताना है 17 सितंबर को नेशनल यूनिटी डे मनाएगा। कौन सा ऐसा राज्य है जिसने घोषणा किया है कि 17 सितंबर को नेशनल यूनिटी डे के रूप में वह मनाएगा? Option A Kerala, option B Telangana, option C Bihar, option D Orissa. तो अच्छा सवाल है, इस सवाल का आंसर आप लोग करेंगे। याद रखना है इसका सही आंसर होगा तेलंगाना। तेलंगाना सरकार ने घोषणा की है कि 17 सितंबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाएगा। तो तेलंगाना में 17 सितंबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाएगा। तो याद रखिएगा, तेलंगाना सरकार ने घोषणा किया है कि 17 सितंबर को वह राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाएगा। Answer option B.
यहां से कुछ इंपॉर्टेंट दिन दिवस देखिए जो एग्जाम में आपका पूछ सकता है। जैसे आपसे पूछ सकता है कि नेशनल सिविल सेवा दिवस कब मनाया जाता है। आप बताएंगे नेशनल सिविल सेवा दिवस कब मनाया जाता है। नेशनल सिविल सेवा दिवस कब मनाया जाता है? नेशनल सिविल सेवा दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखना 21 अप्रैल को, 21 अप्रैल को नेशनल सिविल सेवा दिवस मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट सवाल है, 21 अप्रैल को नेशनल सिविल सेवा दिवस मनाया जाता है। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट सवाल आपसे पूछ सकता है, ध्यान दीजिएगा, विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस मनाया जाता है। ठीक है, विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस कब मनाया जाता है? तो इसको भी आप याद रखिएगा 23 अप्रैल, 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, अगर पूछे राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है, तो 24 अप्रैल को आप लोग जानते होंगे राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो 24 अप्रैल राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस। अगला पूछ सकता है अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस। क्या अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया जाता है? तो इसको भी याद रखिएगा 29 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। 29 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस के रूप में मनाया जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? तो इंपॉर्टेंट सवाल बनता है, विश्व रेड क्रॉस दिवस 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो याद रखिएगा विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? तो 8 मई, 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। अगला इंपॉर्टेंट पूछ सकता है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 11 मई को मनाया जाता है। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट सवाल पूछ सकता है राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस, राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस 16 जनवरी। याद रखिएगा राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब मनाया जाएगा? 16 जनवरी को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। 36वें राष्ट्रीय खेल अहमदाबाद के शुभंकर का नाम क्या है? 36वां राष्ट्रीय खेल जो है अहमदाबाद में हुआ, तो इसका शुभंकर क्या था आपको बताना है। ठीक है, थर्टी सिक्स्थ नेशनल गेम्स जो कि अहमदाबाद में हुआ, इसका शुभंकर क्या था ये आपको बताना है। Option A Shero, option B Savji, option C Vikas, option D Leo. तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी सावजी। तो याद रखिएगा 36वें राष्ट्रमंडल खेल गुजरात का शुभंकर का नाम क्या है? सावजी। समझ में आया? 36वें राष्ट्रमंडल खेल अहमदाबाद के शुभंकर का नाम क्या है? Savji, option number B.
अगला सवाल, कोविड 19 वैक्सीन के सुई मुक्त शॉट्स के संस्करण को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन है? इंपॉर्टेंट सवाल है, कोविड 19 वैक्सीन के सुई मुक्त शॉट्स के संस्करण को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन है? Option A USA, option B China, option C Russia, option D Israel. तो सही आंसर क्या होगा? चाइना। याद रखिएगा चीन जो है कोविड 19 वैक्सीन के सुई मुक्त सॉस के संस्करण को मंजूरी देने वाला पहला देश बना है। ठीक है, तो आंसर क्या होगा? चाइना, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आयोजित स्वस्थ सबल भारत कॉन्क्लेव की चर्चा का मुख्य विषय क्या है? तो अगर आपको आंसर पता है तो आंसर करेंगे इस सवाल का। आपसे पूछा गया है स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा आयोजित किया जाने वाला स्वस्थ सबल भारत कॉन्क्लेव की चर्चा का मुख्य विषय क्या रहा? ऑप्शन ए कुपोषण का उन्मूलन, ऑप्शन बी शरीर अंग नेत्रदान, ऑप्शन सी क्षय रोग का उन्मूलन, ऑप्शन डी चिकित्सा अपशिष्ट प्रबंधन। तो आपका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी शरीर अंग नेत्रदान। तो याद रखिएगा कि स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा स्वस्थ सबल भारत कॉन्क्लेव की चर्चा की गई और इसका मुख्य विषय रखा गया था शरीर अंग नेत्रदान। ठीक है, body organ eye donation. Answer हो गया ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अब स्वास्थ्य से रिलेटेड भी बहुत सारा सवाल आपके एग्जाम में पूछ सकता है, जैसे आपसे पूछ सकता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, मेडिसिन फ्रॉम द स्काई परियोजना किसके द्वारा जारी किया गया? किस राज्य सरकार के द्वारा मेडिसिन फ्रॉम द स्काई परियोजना? ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप याद रखिएगा। मेडिसिन फ्रॉम द स्काई परियोजना, मेडिसिन फ्रॉम द स्काई परियोजना, ठीक है, ये किस राज्य सरकार के द्वारा चलाया जा रहा है? तेलंगाना द्वारा, तेलंगाना सरकार द्वारा चलाया जा रहा है। तो इस सवाल को आप याद रखिएगा कि तेलंगाना सरकार द्वारा मेडिसिन फ्रॉम द स्काई परियोजना चलाया जा रहा है और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? तो याद रखिएगा इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य तेलंगाना में ड्रोन के माध्यम से दवाओं, टीके आदि की आपूर्ति सुनिश्चित करवाना है। ठीक है, तो मेडिसिन फ्रॉम द स्काई परियोजना तेलंगाना सरकार के द्वारा चलाया गया, जिसका मुख्य उद्देश्य है ड्रोन के माध्यम से दवाओं को सभी जगह पहुंचाना। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। अगला इंपॉर्टेंट यहाँ से आपको याद रखना है, जायकोव डी वैक्सीन के बारे में पूछ सकता है एग्जाम में सवाल। जायकोव डी वैक्सीन, तो जायकोव डी वैक्सीन से क्या सवाल आपका पूछेगा? तो याद रखिएगा कि यह कोविड नाइन्टीन हेतु, जायकोव डी वैक्सीन जो है कोविड नाइन्टीन के लिए है, विश्व का पहला डीएनए आधारित टीका है। ठीक है, तो याद रखिएगा इसको, इस सवाल को, कोविड नाइन्टीन हेतु विश्व का पहला, कोविड नाइन्टीन हेतु विश्व का पहला डीएनए आधारित वैक्सीन है। ठीक है, विश्व का पहला डीएनए आधारित डीएनए आधारित वैक्सीन है या टीका है। तो इसको आप याद रखिएगा, पूछेगा कि विश्व का पहला डीएनए आधारित टीका कौन सा है जो कि कोविड नाइन्टीन के लिए उपयोगी है, तो जायकोव डी वैक्सीन कोविड नाइन्टीन हेतु विश्व का पहला डीएनए आधारित वैक्सीन है, ठीक है। और इस, इस वैक्सीन का निर्माता कंपनी भी पूछ सकता है, जायकोव डी वैक्सीन का निर्माता कंपनी का नाम क्या है? जाइडस कैडिला, ठीक है। तो याद रखिएगा जायकोव डी वैक्सीन का निर्माता कंपनी का नाम है जाइडस कैडिला। एक सवाल आपको बताना है, नोरोवायरस, ठीक है, नोरोवायरस नामक, ठीक है, नोरोवायरस का पता भारत के किस राज्य में चला है? तो याद रखिएगा केरल में, केरल में, केरल में, याद रखिएगा केरल में नोरोवायरस नामक एक अत्यधिक संक्रामक वायरस का पता चला है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सबसे पहले वायनाड जिले के विथरी के पास पुकोड में एक पशु चिकित्सा महाविद्यालय में ये आपको मिला था। तो ये पूछेगा, शॉर्ट में आपसे पूछेगा कि नोरोवायरस जो कि एक संक्रामक वायरस है, इसका पता किस राज्य में सबसे पहले चला, तो केरल में, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल हम लोग देख लेते हैं। क्लास को फटाफट एक बार शेयर कर दीजिए। Mars oxygen in situ resource utilization experiment MOXIE किस देश ने विकसित किया है? तो आंसर करेंगे Mars oxygen in situ resource utilization experiment MOXIE किस देश के द्वारा विकसित किया गया है? Option A China, option B Russia, option C America, option D Israel. तो आपका सही आंसर क्या होगा आपको बताना है। तो याद रखना है इस सवाल का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अमेरिका, ठीक है। तो Mars oxygen, Mars oxygen in situ resource utilization experiment MOXIE किस देश ने विकसित किया है? तो आपका आंसर होगा सी नंबर, देखिए अमेरिका। आंसर क्या होगा? यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। अब देखिए यहां से कुछ इंपॉर्टेंट सवाल आपको बता रहे हैं। जैसे आपसे पूछ सकता है भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र कहां पे खोला गया? भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र, इंपॉर्टेंट सवाल है, केरल में। याद रखिएगा भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र कहां खोला गया? केरल में, ठीक है। तो डिजिटल यूनिवर्सिटी केरल द्वारा, याद रखिएगा डिजिटल यूनिवर्सिटी केरल द्वारा केरल में भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र त्रिशूर में centre for materials for electronics technology के साथ स्थापित किया गया है। कुल मिला के याद रखना है भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र कहाँ खोला गया है? केरल में। इंपॉर्टेंट है। अगला इंपॉर्टेंट सवाल यहां से आपको याद रखना है, पूछ सकता है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने भारत के पहले मानव वाहक रॉकेट गगनयान मानव मिशन को शक्ति प्रदान हेतु विकास इंजन का सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। तो ये सवाल पूछ सकता है कि भारत का पहला मानव वाहन रॉकेट का नाम क्या है, तो गगनयान आप लोग जानते होंगे, इस चीज को भी याद रखिएगा। एक और सवाल आपसे पूछ सकता है, आपको बताना है कि डीआरडीओ ने भारतीय नौसेना के लिए ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के समुद्री संस्करण की विस्तारित रेंज का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। पूछेगा कि ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के समुद्री संस्करण के विस्तारित रेंज का सफलतापूर्वक परीक्षण किसके द्वारा किया गया? Option A DRDO, option B NASA, option C ISRO, इस तरह का सवाल देगा। तो डीआरडीओ ने ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के समुद्री संस्करण के एडवांस वर्जन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। किस राज्य ने राज्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रियों के सम्मेलन की मेजबानी की है? किस राज्य ने राज्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रियों के सम्मेलन की मेजबानी की है? Option A Maharashtra, option B Gujarat, option C Bihar, option D Madhya Pradesh. तो इस सवाल का सही आंसर होगा ऑप्शन बी गुजरात। तो याद रखेंगे गुजरात राज्य ने राज्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रियों के सम्मेलन की मेजबानी की है, आंसर ऑप्शन बी। किस राज्य के शिक्षा विभाग ने समर्थ नाम से एक ई गवर्नेंस पोर्टल लॉन्च किया है? आंसर करेंगे किस राज्य ने शिक्षा विभाग, किस राज्य के शिक्षा विभाग ने समर्थ नाम से एक ई गवर्नेंस पोर्टल लॉन्च किया है? तो शिक्षा विभाग किस राज्य का शिक्षा विभाग है जिसके द्वारा समर्थ नाम से ई गवर्नेंस पोर्टल लॉन्च किया गया है? Option A New Delhi, option B Uttarakhand, option C Telangana, option D Orissa. तो इस सवाल का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी उत्तराखंड। याद रखिएगा उत्तराखंड राज्य के शिक्षा विभाग ने समर्थ नाम से एक ई गवर्नेंस पोर्टल लॉन्च किया है। ठीक है, तो समर्थ नाम से ई गवर्नेंस पोर्टल किस राज्य के शिक्षा विभाग द्वारा लॉन्च किया गया है? तो उत्तराखंड शिक्षा विभाग द्वारा समर्थ नाम से ई गवर्नेंस पोर्टल लॉन्च किया गया है। ठीक है, चलिए तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए। अगला सवाल, एच ए एल के अंतरिक्ष संघ और किस कंपनी ने अगले पांच ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान पीएसएलवी के लिए अनुबंध जीता है? Option A Boeing, option B Airbus, option C Larsen and Toubro L and T, option D Tata Engineering. तो कौन सा ऐसा इस सवाल का आंसर होगा। तो आपको बताना है एच ए एल के अंतरिक्ष संघ और किस कंपनी ने अगले पांच ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान P S B, P S L V के लिए यानी पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के लिए अनुबंध जीता है। इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछा जा सकता है एग्जाम में, याद रखिएगा Larsen and Toubro L N T यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर होगा। तो Larsen and Toubro, Toubro company ने एच ए एल के अंतरिक्ष संघ और, ठीक है, याद रखिएगा एच ए एल के अंतरिक्ष संघ और लार्सन एंड टर्बो ने, ठीक है, अगले पांच ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान के लिए अनुबंध जीता है। तो आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला सवाल, आपूर्ति श्रृंखला वित्त समाधानों का समर्थन करने के लिए किस निजी बैंक ने विकास बैंक एडीबी के साथ भागीदारी की? Option A Kotak Mahindra bank, option B IndusInd bank, option C Federal bank, option D Yes bank. तो इस सवाल का आंसर क्या होगा? याद रखना है इंडस, इंडस, इंडसलैंड बैंक, ठीक है, आपूर्ति श्रृंखला वित्त समाधानों का समर्थन करने के लिए इंडसलैंड बैंक ने विकास बैंक के साथ यानी एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ साझेदारी की है। आंसर हो गया ऑप्शन बी। भारतीय सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे को किस देश के जनरल की मानक, मानद रैंक से सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर करेंगे भारतीय सेना प्रमुख हैं अभी कौन? जनरल मनोज पांडे। तो भारतीय सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे को किस देश के जनरल की मानद रैंक से सम्मानित किया जाएगा? Option A Sri Lanka, option B Bangladesh, option C Nepal, option D Myanmar. तो याद रखेंगे भारतीय सेना प्रमुख हैं जनरल मनोज पांडे और इनको आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, इनको नेपाल देश के जनरल की मानद रैंक से सम्मानित किया जाएगा। ठीक है, तो भारतीय सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे को नेपाल देश के जनरल की मानद रैंक से सम्मानित किया जाएगा। Answer option C. किस संस्थान ने women in engineering science and technology पहल शुरू की? तो आंसर करेंगे which institute launched the women in engineering science and technology initiative. तो, तो women in engineering science and technology पहल की शुरुआत किस संस्थान के द्वारा की गई? इंपॉर्टेंट सवाल है, इस तरह का सवाल एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा, तो याद रखिएगा office of the principal scientific adviser. ठीक है, office of the principal scientific adviser संस्थान के द्वारा women in engineering science and technology यानी वेस्ट पहल की शुरुआत की गई। आंसर ऑप्शन बी याद रखिएगा। ठीक है, चलिए क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए।
निक्षय 2.0 पोर्टल जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया था, किस बीमारी से संबंधित है? आंसर करेंगे निक्षय 2.0 पोर्टल किस बीमारी से संबंधित है? Option A cancer, option B tuberculosis, option C COVID 19, option D anaemia. तो इस सवाल का सही आंसर क्या होगा? टीबी। टीबी या ट्यूबरक्लोसिस बीमारी से संबंधित है निक्षय पोर्टल। ठीक है, तो याद रखिएगा निक्षय 2.0 पोर्टल का संबंध ट्यूबरक्लोसिस यानी टीबी बीमारी से है और आपको पता होगा यह बैक्टीरिया से होने वाला बीमारी है। तो याद रखेंगे निक्षय 2.0 पोर्टल हाल ही में लॉन्च किया गया और यह ट्यूबरक्लोसिस बीमारी से संबंधित है। आंसर ऑप्शन बी। कौन सा राज्य 9 सितंबर को हिमालय दिवस के रूप में मनाता है? तो कौन सा ऐसा राज्य है जो 9 सितंबर को हिमालय दिवस के रूप में मनाता है? Option A Bihar, option B Assam, option C Uttarakhand, option D Sikkim. तो सही आंसर क्या होगा? Option C Uttarakhand. याद रखिएगा उत्तराखंड राज्य 9 सितंबर को हिमालय दिवस के रूप में मनाता है। उत्तराखंड राज्य 9 सितंबर को हिमालय दिवस के रूप में मनाता है, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे 14 सितंबर को क्या मनाया जाता है तो इंपॉर्टेंट सवाल बनता है 14 सितंबर को क्या मनाया जाता है? हिंदी दिवस, राष्ट्रीय हिंदी दिवस। ठीक है, 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो याद रखिएगा 14 सितंबर राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है और 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। ठीक है, 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है, 10 जनवरी विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है और 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है। ठीक है, अगला पूछ सकता है अंत्योदय दिवस कब मनाया जाता है? आपको याद रखना है अंत्योदय दिवस यानी पंडित दीनदयाल जी की जयंती। ठीक है, अंत्योदय दिवस पंडित दीनदयाल जयंती को याद करते हुए मनाया जाता है। पंडित दीनदयाल जी को याद करते हुए अंत्योदय दिवस मनाया जाता है 25 सितंबर को। तो याद रखिएगा अंत्योदय दिवस कब मनाया जाता है? तो 25 सितंबर को अंत्योदय दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, जनजातीय गौरव दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट सवाल है, जनजातीय गौरव दिवस, जनजातीय गौरव दिवस कब मनाया जाता है? तो इस सवाल को आप याद रखिएगा कि जनजातीय गौरव दिवस 15 नवंबर को मनाया जाता है। ठीक है, जनजातीय गौरव दिवस कब मनाया जाता है? 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाता है। ठीक है, जनजातीय गौरव दिवस 15 नवंबर। अगला इंपॉर्टेंट सवाल पूछ सकता है विश्व मधुमेह दिवस, विश्व डायबिटीज डे कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा जिस दिन बाल दिवस मनाया जाता है उसी दिन विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है। तो बाल दिवस कब मनाया जाता है?
चौदह नवंबर को मनाया जाता है बाल दिवस। तो याद रखिएगा चौदह नवंबर को ही विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? चौदह नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और छब्बीस नवंबर को क्या मनाया जाता है? भारतीय संविधान दिवस। आप जानते हैं छब्बीस नवंबर को क्या मनाया जाता है? संविधान दिवस। छब्बीस नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। क्लास को फटाफट एक बार शेयर कीजिएगा। पीची वन्यजीव अभ्यारण्य जहां एक नई बांध प्रजाति देखी गई किस राज्य में है? आपको कुल मिला के बताना है कि पीची वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है। इंपॉर्टेंट सवाल है और इस तरह का सवाल आपका एग्जाम में पूछ सकता है, तो आंसर करेंगे पीची वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है। Option A Tamil Nadu, option B Kerala, option C Maharashtra, option D Karnataka. तो इस सवाल का सही आंसर क्या होगा? Option B Kerala. याद रखिएगा पीची वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक है, पीची वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? केरल में है। कहाँ पे है? केरल में। पीची वन्यजीव अभ्यारण्य केरल में है, जहाँ पे एक नई, यहाँ जहाँ पे क्या मिला है, एक नया प्रकार का प्रजाति मिला है जिसका नाम है प्रोटिस्टिक्टा एनाई मलाइका, ठीक है। तो याद रखिएगा पीची वन्यजीव अभ्यारण्य केरल में है, ऑप्शन नंबर बी। अब यहाँ से कुछ प्रमुख अभ्यारण्य के बारे में आप याद रख सकते हैं या फिर टाइगर रिजर्व के बारे में। जैसे पूछेगा आसाम में कौन कौन सा टाइगर रिजर्व है, तो आप जानते हैं आसाम में मानस टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? आसाम में है। कांजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पे है? आसाम में है। कांजीरंगा टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? आसाम में है। ओरंग टाइगर रिजर्व कहाँ पे है या ओरंग नेशनल पार्क कहाँ पे है? आसाम में है, ठीक है। तो याद रखिएगा Orang tiger reserve Assam, Kaziranga tiger reserve Assam, Manas tiger reserve Assam, ठीक है। अगला पूछ सकता है कि कान्हा नेशनल पार्क कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है। सतपुरा नेशनल पार्क कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है, ठीक है। पन्ना टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है। अच्छा, अनामलाई टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? अन्नामलाई टाइगर रिजर्व, ये इंपॉर्टेंट बन सकता है। अन्नामलाई टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? तो याद रखिएगा अन्नामलाई टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? तमिलनाडु में। कहाँ पे है? तमिलनाडु। तो अन्नामलाई तमिलनाडु में है। इसके अलावा मुदुमलाई, मुदुमलाई टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? ये भी तमिलनाडु में है। तो याद रखिएगा अन्नामलाई और मुदुमलाई टाइगर रिजर्व, ठीक है। अन्नामलाई और मुदुमलाई टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? तमिलनाडु में है, ठीक। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? तो इंपॉर्टेंट सवाल बन सकता है ये एग्जाम में। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? तो याद रखिएगा वाल्मीकि टाइगर रिजर्व बिहार में। कहाँ पे है? वाल्मीकि टाइगर रिजर्व बिहार में है, ठीक है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? पूछेगा दुधवा नेशनल पार्क कहाँ पे है? दुधवा नेशनल पार्क उत्तर प्रदेश में है। याद रखिएगा दुधवा नेशनल पार्क उत्तर प्रदेश में है। बांदीपुर टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? बांदीपुर टाइगर रिजर्व या फिर बांदीपुर नेशनल पार्क कहाँ पे है? तो ये भी इंपॉर्टेंट है, बांदीपुर नेशनल पार्क कर्नाटक में है। कहाँ पे है?
बांदीपुर नेशनल पार्क कर्नाटक में है, याद रखिएगा, ठीक है। रामगढ़ विषधारी वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? याद याद रखिएगा, रामगढ़ विषधारी वन्यजीव अभ्यारण्य राजस्थान में है, ठीक है। और गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? छत्तीसगढ़ में है। तो ये सब सवाल इंपॉर्टेंट है। गुरु घासीदास नेशनल पार्क कहाँ पे है? छत्तीसगढ़, याद रखिएगा। गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? छत्तीसगढ़ में है। गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? छत्तीसगढ़ में, ठीक है। रामगढ़ विषधारी वन्यजीव अभ्यारण्य राजस्थान में है, इसको भी आप याद रखेंगे, ठीक है। समझ में आ गया? तो इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ से आपका सवाल पूछ सकता है, याद रखिएगा। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट और सवाल बन सकता है, इसे आपसे पूछ सकता है। थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? थोल झील थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे? याद रखेंगे गुजरात में है, ठीक है। थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य गुजरात में। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसको रामसर साइट में शामिल किया गया है, तो इसलिए ये सवाल को आप याद रखिएगा। कहाँ पे है? गुजरात में है, ठीक है। थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? तो याद रखिएगा थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य गुजरात में है। इसको रामसर आर्द्रभूमि आर्द्रभूमि में शामिल किया गया था अप्रैल 2021 में। तो इंपॉर्टेंट है, जगह आपसे पूछ पूछ देगा कभी भी कि थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? गुजरात में, ठीक है। इसके अलावा याद रखिएगा भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य इंपॉर्टेंट है। भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? कम, कमेंट कीजिए भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य, भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य। एक तो ये सवाल बनेगा, भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे? हरियाणा में। और याद रखना है इसको भी क्या किया गया है, आ, याद रखना है रामसर स्थल में शामिल किया गया। अगला याद रखिएगा सुल्तानपुर नेशनल पार्क। तो डायरेक्टली एग्जाम में क्या पूछेगा, ये तो करंट अफेयर का भी सवाल बन सकता है और स्टेटिक जीके का भी सवाल बन सकता है। आपसे पूछ देगा सुल्तानपुर नेशनल पार्क कहाँ पे है? हरियाणा में। दूसरा पूछ देगा भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? हरियाणा में। या फिर आपसे ऐसे पूछ देगा कि हरियाणा का कौन सा ऐसा दो क्षेत्र है जिसे रामसर आर्द्रभूमि में शामिल किया गया है 2021 में, ठीक है। तो याद रखिएगा सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान और भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य आपका हरियाणा में है, जिसको रामसर स्थल में शामिल किया जा चुका है, ठीक है। समझ में आ गया? तो ये सब आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अच्छा, एक सवाल का आंसर कीजिएगा, भारत के सबसे पहले रामसर स्थल के रूप में शामिल आर्द्रभूमि का नाम क्या है? तो याद रखिएगा भारत के सबसे पहले रामसर स्थल के रूप में शामिल आर्द्रभूमि का नाम है चिल्का झील, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। American bullfrog and brown tea snake जो समाचारों में देखे गए थे उन्हें किस श्रेणी की प्रजाति के रूप में वर्गीकृत किया गया है? आंसर करें, American bullfrog and brown ट्री स्नेक जो समाचारों में देखे गए थे उन्हें किस श्रेणी की प्रजाति के रूप में वर्गीकृत किया गया है? तो आंसर होगा आक्रामक प्रजाति, इन्वेजिव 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 स्पेसीज। ठीक है, तो याद रखेंगे American bull frog and brown tree snake को आक्रामक प्रजातियों के अंतर्गत रखा गया है। ये काफ़ी खतरनाक सांप होता है। ठीक है, तो देखिएगा American bull frog and brown tree snake ये क्या है, बहुत ही इन्वेजिव स्पेसीज के अंतर्गत रखा गया है। Answer option number A. राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीतने वाली अंचिता सुली किस खेल से जुड़ी है? तो अच्छा सवाल है, आंसर करेंगे भारत के लिए स्वर्ण पदक जीतने वाली किसमें? राष्ट्रमंडल खेल में। ठीक है, राष्ट्रमंडल खेल में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीतने वाली अंचिता सुली किस खेल से जुड़ी हुई है, आपको बताना है। ऑप्शन ए भारोत्तोलन, ऑप्शन बी मुक्केबाजी, option C table tennis, option D lawn bowls. तो आपका सही आंसर क्या होगा बताएंगे? ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा भारोत्तोलक। ठीक है, याद रखिएगा कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीतने वाली अंचिता सुली भारोत्तोलन से जुड़ी हुई हैं। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछ सकता है कि स्वर्ण पदक राष्ट्रमंडल खेल में जीती है अंचिता सुली, तो ये किस खेल से जुड़ी हुई है? तो भारोत्तोलन, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट सवाल क्या पूछ सकता है कि पहली बार कॉमनवेल्थ गेम का आयोजन कब किया गया था? आपसे पूछेगा कि पहला राष्ट्रमंडल खेल कब हुआ था, तो आप बताएंगे पहला राष्ट्रमंडल खेल कब हुआ था। पहला राष्ट्रमंडल खेल कब हुआ था, याद है आपको? 1930 में। तो याद रखेंगे पहला राष्ट्रमंडल खेल कब हुआ था? 1930 में। और ये कहाँ पे हुआ था? हैमिल्टन, कनाडा। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत बार ये सवाल पूछा गया है कि पहला राष्ट्रमंडल खेल कब हुआ था और कहाँ पे हुआ था। ठीक है, तो पहला राष्ट्रमंडल खेल 1930 में हैमिल्टन, कनाडा में हुआ था, याद रखिएगा। ठीक है, अगला सवाल पूछ सकता है भारत ने सर्वप्रथम किस वर्ष के राष्ट्रमंडल खेल में भाग लिया था? ठीक है, भारत ने सर्वप्रथम भारत ने सर्वप्रथम राष्ट्रमंडल खेलों में कब भाग लिया था? तो चार साल के बाद। ठीक है, भारत ने सर्वप्रथम राष्ट्रमंडल खेल में कब भाग लिया? तो पहली बार राष्ट्रमंडल खेल हुआ 1930 में, लेकिन भारत जो है 1934 के राष्ट्रमंडल खेल में भाग लिया था, तो इंपॉर्टेंट है। भारत ने सर्वप्रथम राष्ट्रमंडल खेल में भाग लिया, राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लिया। भारत ने सर्वप्रथम राष्ट्रमंडल खेलों में भाग कब लिया? तो याद रखिएगा 1934 का लंदन, 1934 का लंदन का राष्ट्रमंडल खेल याद रहेगा। ठीक है, तो पहली बार राष्ट्रमंडल खेल 1930 में खेला गया था कनाडा के हैमिल्टन में, लेकिन भारत ने पहली बार 1934 के लंदन राष्ट्रमंडल खेल में भाग लिया था, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और अभी जो 2022 में राष्ट्रमंडल खेल हुआ है ये कौन सा था? बाईसवां, बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल था। बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल इंग्लैंड के बर्मिंघम में हुआ। ठीक है, बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 ये कहाँ पे हुआ? इंग्लैंड के बर्मिंघम, सभी को पता होगा ये, तो ये भी याद रखिएगा कि बाईसवां राष्ट्र राष्ट्रमंडल खेल बर्मिंघम इंग्लैंड में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? बर्मिंघम इंग्लैंड में हुआ था बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल, ठीक है। और बाईसवां राष्ट्रमंडल खेलों का उद्घाटन समारोह में भारतीय दल का भारतीय दल का ध्वजवाहक कौन थी? तो पीवी सिंधु, बैडमिंटन की प्लेयर हैं। और समापन समारोह में ध्वजवाहक कौन था? अचंता शरत कमल, ठीक है। तो इस सवाल को भी आप लिख लीजिएगा, ठीक है। आपसे पूछ सकता है राष्ट्रमंडल खेल, राष्ट्रमंडल खेल कौन सा राष्ट्रमंडल? बाईसवां राष्ट्रमंडल, ठीक है। बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल में, बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल में यहाँ से दो सवाल बनेगा। एक तो समापन समारोह में ध्वजवाहक कौन थी, ठीक है, समापन समारोह में ध्वजवाहक, समापन समारोह में ध्वजवाहक कौन थी, और एक आपसे पूछ सकता है कौन सा, एक तो समापन समारोह में ध्वजवाहक, दूसरा पूछ सकता पूछ सकता उद्घा उद्घाटन, ठीक है, उद्घाटन समारोह में, उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक। तो दोनों का आंसर आपको करना है। तो पहला वाला तो बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों इंपॉर्टेंट है, पहला वाला थोड़ा आसान ही है बोल सकते हैं हम लोग। तो याद रखिएगा बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल जो कि इंग्लैंड के बर्मिंघम में खेला गया और इसमें उद्घाटन समारोह में भारतीय दल का नेतृत्व किया था पीवी सिंधु, ठीक है, पीवी सिंधु। तो उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक कौन थी? पीवी सिंधु। और समापन समारोह में ध्वजवाहक कौन थी? ये इंपॉर्टेंट होगा ज़्यादा, अचंता शरत कमल। ये तो याद हो ही जाएगा पीवी सिंधु वाला कि उद्घाटन समारोह में पीवी सिंधु ध्वजवाहक थी और समापन समारोह में ध्वजवाहक कौन थी? अचंता शरत कमल, ठीक है। और किस खेल से जुड़ी थी ये भी आपको याद रखना है, टेबल टेनिस। अचंता शरत कमल याद रहेगा, अचंता शरत, अचंता शरत कमल। और ये किस खेल की प्लेयर हैं? अचंता शरत कमल, तो लिख लीजिएगा टेबल टेनिस, ठीक है, समझ में आ गया। अब अगला यहाँ से इंपॉर्टेंट सवाल क्या पूछ सकता है, आपसे पूछ सकता है कि जो राष्ट्रमंडल खेल 2022 हुआ इसका आदर्श वाक्य क्या था? तो सभी के लिए खेल, ठीक है, सभी के लिए खेल। अगर पूछेगा 2022 के राष्ट्रमंडल खेल में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक किसने जीता, तो आप बताइए राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए पहला पदक कौन जीती? राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए पहला पदक कौन जीता? भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक पूछेगा, ठीक है, पहला गोल्ड, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पहला गोल्ड, पहला गोल्ड कौन जीता? मीराबाई चानू, मीराबाई चानू। तो इस सवाल को जरूर याद रखिएगा, पूछेगा कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए पहला गोल्ड मेडल किसने जीता? मीराबाई चानू ने जीता, ठीक है। और 2023 और इसके ये तो ये तो बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल था जो कि इंग्लैंड के बर्मिंघम में हुआ। अब पूछ सकता है तेईसवां राष्ट्रमंडल खेल कहाँ पे आयोजित किया जाएगा, तो तेईसवां राष्ट्रमंडल खेल याद रखना है ऑस्ट्रेलिया में होगा। कहाँ पे होगा? ऑस्ट्रेलिया में। बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल इंग्लैंड में हुआ और तेईसवां राष्ट्रमंडल खेल कहाँ होगा? ऑस्ट्रेलिया में होगा, याद रखिएगा, ठीक है, समझ में आ गया।
अच्छा, एक सवाल का आंसर कीजिएगा कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में भाग लेने वाला भारत का सबसे कम उम्र का एथलीट का नाम क्या है? ठीक है, ये पूछ सकता अनाहत सिंह, इसको याद कर लीजिएगा, अनाहत सिंह। ठीक है, अनाहत सिंह के बारे में याद रखिएगा कि सबसे कम उम्र का एथलीट, भारतीय एथलीट जो कि राष्ट्रमंडल खेल में भाग लिया। ठीक है, सबसे कम उम्र का भारतीय एथलीट जो कि राष्ट्रमंडल खेल में भाग लिया, तो इस सवाल को याद रखिएगा, एथलीट। ठीक है, तो राष्ट्रमंडल खेल में भाग लेने वाला सबसे कम उम्र का भारतीय एथलीट कौन बना? याद रखिएगा अनाहत सिंह। और राष्ट्रमंडल खेल 2022 का शुभंकर सभी को पता होगा, पैरी द बुल। याद रखिएगा राष्ट्रमंडल खेल 2022 का शुभंकर था पैरी द बुल. ठीक है, और पूछे अगर किस देश ने सबसे अधिक राष्ट्रमंडल खेलों का मेजबानी किया है तो आप याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया। इंग्लैंड आंसर मत कर दीजिएगा, याद रखिएगा कि सबसे अधिक कॉमनवेल्थ गेम का मेजबानी ऑस्ट्रेलिया ने किया है। ठीक है, और 2022 का जो राष्ट्रमंडल खेल था उसका शुभंकर था पैरी द बुल. ठीक है, चलिए अब अगला सवाल हम लोग देख लेते हैं। क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए। राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन द्वारा किस कंपनी के साथ युवा 2022 के लिए जिम्मेदार एआई कार्यक्रम शुरू किया गया? ठीक है, तो आप आंसर करें, राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन द्वारा किस कंपनी के साथ युवा 2022 के लिए जिम्मेदार एआई कार्यक्रम शुरू किया गया? Option A Google, option B Microsoft, option C Intel, option D Accenture. तो याद रखना इंटेल। इंटेल आपको पता होगा माइक्रो प्रोसेसर बनाने वाली कंपनी है। माइक्रो प्रोसेसर सबसे पहले कौन सा कंपनी बनाया था? इंटेल ने बनाया था, याद होगा आपको। पूछेगा कभी कि माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार किस कम, किसके द्वारा किया गया, तो माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार इंटेल कंपनी के द्वारा किया गया था। ठीक है, तो इंटेल कंपनी जो है माइक्रो प्रोसेसर का निर्माण करती है। और इस सवाल का आंसर क्या होगा? राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन द्वारा इंटेल के साथ युवा 2022 के लिए जिम्मेदार एआई कार्यक्रम शुरू किया गया। आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। किस संस्थान ने वित्तीय समावेशन सूचकांक FI financial inclusion index launch किया? आपको बताना है कौन सा ऐसा संस्थान है जिसने वित्तीय समावेशन सूचकांक यानी फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स जारी किया है। Option A NITI Aayog, option B Reserve Bank of India, option C Ministry of Finance, option D World Bank. ठीक है, तो अच्छा सवाल है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो इस सवाल का आप आंसर करें। कौन सा ऐसा संस्था है जिसने वित्तीय समावेशन सूचकांक यानी फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स जारी किया है? तो आपका आंसर क्या होगा? याद रखना option number B Reserve Bank of India. आपका आंसर क्या होगा? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, तो याद रखिएगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने वित्तीय समावेशन सूचकांक जारी किया है। ठीक है, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स जारी किया है। आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी।
तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए। इस सवाल का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा। अब यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट सवाल आपको पूछा जा सकता है, जैसे देखिएगा नीति आयोग द्वारा जारी किया गया था इनोवेशन इंडेक्स 2020, ठीक है, इसमें पहला स्थान किस राज्य को दिया गया था आपको बताना है। इनोवेशन इंडेक्स नीति आयोग द्वारा जारी किया गया था इनोवेशन इंडेक्स 2020, ठीक है, इसमें पहला स्थान किस राज्य को दिया गया? कर्नाटक को। ये सवाल इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है। दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र को दिया गया था, ठीक है। तो नीति आयोग के द्वारा इनोवेशन इंडेक्स 2020 जारी किया गया था, जिसमें कर्नाटक को पहला स्थान दिया गया था, याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा एक सवाल और पूछ सकता है, नीति आयोग के द्वारा गरीबी सूचकांक भी जारी किया गया था, बहुआयामी गरीबी सूचकांक, याद रखिएगा। नीति आयोग ने राज्य, केंद्र शासित प्रदेश और जिला स्तरों पर गरीबी मापने हेतु पहला बहुआयामी गरीबी सूचकांक जारी किया। और इसमें पूछेगा देश का एकमात्र शून्य गरीबी वाला जिला कौन सा है, तो केरल का कोट्टायम जिला जो है देश का एकमात्र शून्य गरीबी वाला जिला है, तो ठीक है। तो गरीबी बहु बहुआयाम गरीबी सूचकांक कौन जारी किया है, तो याद रखना है नीति आयोग। पूछेगा कि देश का एकमात्र शून्य गरीबी वाला जिला कौन सा है, तो कोट्टायम जिला है केरल का। सर्वाधिक अमीर राज्य कौन सा है? केरल, ठीक है। दूसरा सर्वाधिक अमीर राज्य कौन सा है? गोवा। तीसरा सर्वाधिक अमीर राज्य कौन सा है? सिक्किम। सबसे गरीब राज्य कौन सा है? तो बिहार, ठीक है। फिर से बता रहे हैं, देश का एकमात्र शून्य गरीबी वाला जिला पूछेगा तो कोट्टायम केरल में है। सबसे अमीर राज्य पूछेगा तो पहले पे केरल है, दूसरे पे गोवा है और तीसरे पे सिक्किम है अमीर राज्य में, ठीक है। और सबसे गरीब राज्य पूछेगा तो बिहार, दूसरा सबसे गरीब राज्य पूछेगा तो झारखंड, ठीक है। चलिए तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए। कैस्पर रूड जिन्होंने हाल ही में स्विस ओपन जीता है वो किस देश के खिलाड़ी हैं? तो आपको बताना है कैस्पर रूड जिन्होंने स्विस ओपन जीता है वो किस देश के खिलाड़ी हैं। अच्छा सवाल है, कैस्पर रूड के बारे में पूछा है, तो आंसर कर दीजिए इस सवाल का क्या आंसर होगा। कैस्पर रूड किस देश के खिलाड़ी हैं जिन्होंने हाल ही में स्विस ओपन जीता है? तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, नॉर्वे। नॉर्वे के खिलाड़ी हैं कैस्पर रूड, ठीक है, नॉर्वे के खिलाड़ी हैं कैस्पर रूड जिन्होंने स्विस ओपन जीता है। आपका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए ताकि और भी बच्चे क्लास में आ सकें और क्लास का लाभ उठा सकें। तो इस सवाल का आंसर याद रखिएगा कि कैस्पर रूड किस देश के खिलाड़ी हैं जिन्होंने हाल ही में स्विस ओपन जीता है, तो कैस्पर रूड याद रखना है, नॉर्वे के खिलाड़ी हैं, ठीक है।
अच्छा, आपसे विंबलडन वगैरह से सवाल पूछ सकता है। विंबलडन ओपन 2022 का खिताब कौन जीता, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 कौन जीते, फ्रेंच ओपन 2022 कौन जीते, यूएस ओपन, इन सबसे सवाल पूछ सकता है। तो विंबलडन ओपन 2022 अगर आपसे पूछे, विंबलडन 2022 कौन जीता बता दीजिएगा। विंबलडन 2022 कौन जीता एकल में अगर आपसे पूछेगा तो याद रखिएगा नोवाक जोकोविच। कहाँ के हैं ये? सर्बिया के हैं, नोवाक जोकोविच, ठीक है। विंबलडन 2022 कौन जीता? नोवाक जोकोविच। किस देश के प्लेयर हैं? सर्बिया के प्लेयर हैं, ठीक है, जीता। तो याद रखिएगा, पूछेगा विंबलडन 2022 किन्होंने जीता, तो विंबलडन 2022 एकल में, पुरुष एकल में नोवाक जोकोविच ने जीता। नोवाक जोकोविच सर्बिया के हैं, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट पूछ सकता है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 कौन जीता? ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 पुरुष वर्ग में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 कौन जीता? तो याद रखिएगा ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 का पुरुष एकल का खिताब राफेल नडाल ने जीता। और राफेल नडाल कहाँ के हैं? तो आपको पता होगा राफेल नडाल स्पेन के हैं। कहाँ के हैं? स्पेन के हैं, ठीक है। और राफेल नडाल ने ही फ्रेंच ओपन भी जीता है 2022 का। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 पूछेगा राफेल नडाल, फ्रेंच ओपन 2022 पूछेगा तो भी राफेल नडाल। समझ में आ रहा है? फ्रेंच ओपन किसने जीता है? तो फ्रेंच ओपन भी राफेल नडाल ने जीता है। तो याद रखिएगा कि ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 राफेल नडाल ने जीता, फ्रेंच ओपन 2022 भी राफेल नडाल ने जीता। और विंबलडन पूछेगा तो नोवाक जोकोविच ने विंबलडन जीता है, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए तो अगला सवाल अब हम लोग देख लेते हैं। आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति ने किस उत्पाद के उस किस उत्पाद के उचित और लाभकारी मूल्य को मंजूरी दी? तो फटाफट आंसर करेंगे कि आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति ने किस उत्पाद के उचित और लाभकारी मूल्य को मंजूरी दी है। ऑप्शन ए चावल, ऑप्शन बी गेहूं, option C sugar cane, option D cotton. तो आपका सही आंसर यहाँ पे क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, शुगर केन, ठीक है। तो आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति ने शुगर केन के उचित और लाभकारी मूल्य को मंजूरी दी है। कौन सा केंद्रीय मंत्रालय हमारी धरोहर योजना लागू करता है? कौन सा केंद्रीय मंत्रालय है हमारी धरोहर योजना लागू करता है? Option A ministry of tribal affair, option B ministry of minority affair, option C ministry of home affair, option D ministry of culture. तो यहाँ याद रखना है आपका आंसर क्या होगा? Option B ministry of minority affair, ठीक है। पूछेगा कौन सा केंद्रीय मंत्रालय हमारी धरोहर योजना लागू किया है, तो हमारी धरोहर योजना लागू किया है ministry of minority affair, answer option B. समझ में आ गया? तो ये सवाल भी इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी आप याद रखिएगा कि मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर के द्वारा हमारी धरोहर योजना का शुभारंभ किया गया है।
कौन सा केंद्रीय मंत्रालय एक जिला एक उत्पाद योजना लागू करता है? आपको बताना है कौन सा केंद्रीय मंत्रालय है जिसके द्वारा one district one product ODOP scheme लागू किया गया है। ठीक है, तो फटाफट आंसर करेंगे कि किस केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा एक जिला एक उत्पाद ओडीओपी योजना लागू किया गया है। तो यहाँ पे आपका सही आंसर क्या होगा? Option number B, ministry of commerce and industry. याद रखिएगा ministry of commerce and industry के द्वारा एक जिला एक उत्पाद योजना लागू किया गया है। ठीक है, ministry of commerce and industry के द्वारा एक जिला एक उत्पाद योजना लागू किया गया है। Answer option B. Bharat छोड़ो आंदोलन किस वर्ष शुरू किया गया था? तो सभी जानते हैं भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष शुरू किया गया था, बता दीजिए आंसर। तो याद रखना है कि भारत छोड़ो आंदोलन 1942 ईस्वी में शुरू किया गया था, क्विट इंडिया मूवमेंट। ठीक है, तो भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया गया था? 1942 ईस्वी को भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था। आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। उद्यम पंजीकरण पोर्टल किस मंत्रालय से संबंधित है? आंसर करेंगे Udyam registration portal is associated with which ministry. Udyam registration portal किससे संबंधित है? Option A ministry of MSME, option B ministry of commerce and industry, option C ministry of law and justice, option D ministry of labour and employment. तो उद्यम पंजीकरण पोर्टल किससे संबंधित है? तो इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई। ठीक है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई से संबंधित है उद्यम रजिस्ट्रेशन पोर्टल। मुख्य न्यायाधीश रमन ने अपने उत्तराधिकार अपने उत्तराधिकारी के रूप में किसे न्याय की सिफारिश की है? यानी किन्हें न्यायाधीश के रूप में सिफारिश की? अभी ये बन भी चुके हैं, आपको पता होगा। तो एन वी रमन्ना, आपको पता होगा एन वी रमन्ना कितने नंबर के थे? एन वी रमन्ना यहाँ पे, ठीक है, एन वी रमन्ना कितने नंबर के चीफ जस्टिस थे आपको पता होगा, तो याद रखना अड़तालीसवें। ठीक है, भारत के अड़तालीस भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो एन वी रमन्ना। और इनके द्वारा सिफारिश किया गया था यू यू ललित के बारे में, और अभी वर्तमान में यू यू ललित जो है मुख्य न्यायाधीश हैं। तो कहाँ पे नाम लिखा है? ऑप्शन नंबर ए में आप देखिए, उदय उमेश ललित, इनका पूरा नाम क्या है? उदय उमेश ललित। तो ये कितने नंबर के हैं? उनचासवें हैं। वर्तमान में कौन है? ठीक है, तो यू यू ललित या उदय उमेश ललित। तो याद रखिएगा कि अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश थे एन वी रमन्ना, और एन वी रमन्ना ने किसे सिफारिश किया था? तो याद रखना है एन वी रमन्ना के द्वारा सिफारिश किया गया था जस्टिस उदय उमेश ललित के बारे में। और वर्तमान में उनचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो यू यू ललित यानी उदय उमेश ललित। हो सकता है एग्जाम में यू यू ललित ना दे के नाम दे दे, तो इस चीज़ को भी याद रखना है कि उदय उमेश ललित वर्तमान में उनचास उनचासवें भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं। ठीक है, किस राज्य सरकार ने अपने छात्रों के रोजगार कौशल को बढ़ावा देने के लिए लिंक लिंक्डइन के साथ भागीदारी की है? तो आंसर कीजिए, कौन सा ऐसा राज्य सरकार है जिसने छात्रों के रोज छात्रों के रोजगार कौशल को बढ़ावा देने के लिए लिंक लिंक्डइन के साथ भागीदारी की है? तो याद रखना है केरल, ठीक है, केरल सरकार ने छात्रों के रोजगार कौशल को बढ़ावा देने के उद्देश्य से लिंक्डइन के साथ समझौता किया है। हाल ही में खबरों में रहा गिंडी नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो बताना है गिंडी नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है। तो याद रखिएगा तमिलनाडु में स्थित है गिंडी नेशनल पार्क, ठीक है। पूछ सकता है गिंडी नेशनल पार्क कहाँ स्थित है, तो याद रखिएगा तमिलनाडु में स्थित है गिंडी नेशनल पार्क। तो देखिए इस तरह का सवाल जो होता है एग्जाम में आपसे पूछ सकता है, नेशनल पार्क से रिलेटेड जो है बहुत सारा एग्जाम में सवाल पूछा जाता है। तो गिंडी नेशनल पार्क पूछेगा कहाँ पे है, तो याद रखिएगा तमिलनाडु में है गिंडी नेशनल पार्क। और हाल ही हाल ही में ये बहुत ज़्यादा अभी चर्चा में था। तो गिंडी नेशनल पार्क कहाँ पे है, तो तमिलनाडु में याद रखिएगा गिंडी नेशनल पार्क, ठीक है। चलिए तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए। इस सवाल का सही आंसर होगा गिंडी नेशनल पार्क तमिलनाडु में है, ठीक है। डोनी पोलो एयरपोर्ट जो खबरों में रहा किस राज्य में स्थित है? आपको बताना है डोनी पोलो एयरपोर्ट किस राज्य में स्थित है, जो हाल ही में चर्चा का विषय बना हुआ था, डोनी पोलो नेशनल पार्क। तो याद रखना है किस राज्य में था, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। पूछेगा Donyi Polo national Donyi Polo airport किस राज्य में था, तो याद रखिएगा डोनी पोलो नेशनल पार्क अरुणाचल प्रदेश आपका सही आंसर होगा, ठीक है। तो 35 का बी आप याद रखिएगा, डोनी पोलो एयरपोर्ट कहाँ पे है, तो याद रखिएगा डोनी पोलो एयरपोर्ट आपका अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है। डोनी पोलो एयरपोर्ट कहाँ पे है, अरुणाचल प्रदेश में है, याद रखिएगा। Donyi Polo airport which was seen in the news is located in which state, Arunachal Pradesh. अब कुछ और यहाँ से सवाल याद रखिएगा एयरपोर्ट से, जैसे आपसे पूछ सकता है छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पे है, सभी को पता है मुंबई में होगा। पूछेगा इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पे है, नई दिल्ली में है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल हवाई अड्डा कहाँ पे है, कोलकाता में है। बाबा साहेब अंबेडकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पे है, नागपुर में है। सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पे है, अहमदाबाद में है। गोपीनाथ बारदोली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पे है, गुवाहाटी में है। चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पे है, लखनऊ में है, ठीक है। तो, तो जितने भी इंपॉर्टेंट अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा उसको आपको याद रखना है। वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पे है, पोर्ट ब्लेयर में है, ठीक है। देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पे है, इंदौर में है। लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट कहाँ पे है, वाराणसी में है, ठीक है, याद रखिएगा।
सेबी विशेषज्ञ समूह विदेशी पोर्टफोलियो पोर्टफोलियो निवेशकों एफपीआई के प्रमुख कौन है? आंसर करेंगे सेबी विशेषज्ञ समूह विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों के प्रमुख कौन है? Option A K V Kamath, option B K V Subramanian, option C viral Acharya Viral Acharya, option D Arvind Subramanian. देखिए क्लोज दिया है सुब्रमण्यम सुब्रमण्यम, तो इस सवाल का आंसर क्या होगा? याद रखना है के वी सुब्रमण्यम, के वी सुब्रमण्यन। याद रखिएगा सेबी विशेषज्ञ समूह विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों के प्रमुख बनाए गए हैं के वी सुब्रमण्यन। ठीक है, कौन सा केंद्रीय मंत्रालय एक जिला एक उत्पाद योजना लागू करता है? ठीक है, one district one product scheme किस मंत्रालय के द्वारा जारी किया जाता है? तो आप सभी को पता होगा ministry of commerce and industry, ministry of commerce and industry के द्वारा एक जिला एक उत्पाद योजना लागू किया जाता है। संस्कृति मंत्रालय ने किस कंपनी के साथ मिलकर एक पहल भारत की उड़ान शुरू की है? इंपॉर्टेंट सवाल है, बताना है संस्कृति मंत्रालय ने किस कंपनी के साथ मिलकर एक पहल की शुरुआत की है जिसका नाम है भारत की उड़ान। ठीक है, तो भारत की उड़ान नामक पहल संस्कृति मंत्रालय और किस कंपनी के द्वारा मिलकर जारी किया गया है वो आपको बताना है। ठीक है, तो याद रखना है आंसर होगा ऑप्शन बी गूगल। ठीक है, इस सवाल का आंसर फिर से बता रहे हैं, याद रखिएगा संस्कृति मंत्रालय ने गूगल के साथ मिलकर भारत की उड़ान नामक पहल शुरू की है। ठीक है, पूछेगा संस्कृति मंत्रालय ने किस कंपनी के साथ मिलकर भारत की उड़ान पहल शुरू की है, तो याद रखेंगे संस्कृति मंत्रालय और गूगल ने मिलकर भारत की उड़ान नामक पहल की शुरुआत की है। आंसर ऑप्शन बी। एशिया और ओशिनिया क्षेत्र के अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ के क्षेत्रीय मानकीकरण मंच का स्थल कौन सा है? एशिया और ओसेनिया क्षेत्र के अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ के क्षेत्रीय मानकीकरण मंच का स्थल कौन सा है? तो इसमें आंसर आपका क्या होना चाहिए? Option number B New Delhi. ठीक है, तो याद रखेंगे which is the venue of International Telecommunication Union's regional standardization forum for Asia and Oceania region. Asia और ओशिनिया क्षेत्र के अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ के क्षेत्रीय मानकीकरण मंच का स्थल कौन सा रहा? तो नई दिल्ली, ऑप्शन बी।
किस कंपनी ने दूसरी पीढ़ी 2G ethanol plant विकसित किया जिसका हाल ही में उद्घाटन किया गया था? Which company developed the second generation 2G ethanol plant which was recently inaugurated? तो आपको बताना है इस सवाल का आंसर, किस कंपनी ने 2G ethanol plant विकसित किया है जिसका हाल ही में उद्घाटन किया गया है। तो इस सवाल का आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी IOCL याद रखिएगा, IOCL company ने 2G ethanol plant विकसित किया है। किस कंपनी ने 2G ethanol plant विकसित किया है? तो IOCL company ने 2G ethanol plant विकसित किया है। Virtual space tech park SPARC किस संस्थान ने लॉन्च किया? आपको बताना है वर्चुअल स्पेस टेक पार्क जिसका नाम है स्पार्क, ये किस संस्थान के द्वारा लॉन्च किया गया? तो which institution launched SPARC virtual space tech park? Option A NITI Aayog, option B DRDO, option C ISRO, option E sorry option C ISRO, option D BEL. तो क्या यहाँ पे आंसर होगा? याद रखना ऑप्शन सी इसरो। इसरो ने virtual space tech park SPARC की स्थापना की है। तो पूछेगा वर्चुअल स्पेस टेक पार्क जिसका नाम स्पार्क है किस संस्थान के द्वारा लॉन्च किया गया? तो इसरो के द्वारा। इसरो के द्वारा virtual space tech park SPARC launch किया गया। पूर्ण स्वराज के विचार और वंदे मातरम अखबार से किस भारतीय नेता का संबंध है? ठीक है, पूर्ण स्वराज के विचार और वंदे मातरम अखबार से किस भारतीय नेता का संबंध है? तो आपको याद रखना है यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी अरविंदो घोष। ठीक है, पूर्ण स्वराज के विचार और वंदे मातरम अखबार से संबंधित व्यक्ति कौन है? Shri Aurobindo Ghosh, option number B. ठीक है, पदांग जिसे राष्ट्रीय स्मारक के रूप में घोषित किया गया था किस देश में स्थित है? आपको आंसर करना है पदांग जिसे राष्ट्रीय स्मारक के रूप में घोषित किया गया था किस देश में स्थित है। यहाँ पे कुछ सवाल ऐसा भी है जो स्टेटिक जीके से भी इसमें डाल दिया गया है, तो इंपॉर्टेंट ही होगा, थोड़ा शॉर्ट में ही बता दिए, लेकिन इंपॉर्टेंट है तो उसको आप ध्यान रखिएगा। बाकी जीके का क्लास चलता है उसमें आप लोग पढ़ ही रहे हैं। तो पदांग जिसे राष्ट्रीय स्मारक के रूप में घोषित किया गया था किस देश में स्थित है आपको बताना है। तो याद रखना है आंसर होगा ऑप्शन बी नेपाल। ठीक है, पदांग जिसे नेशनल मॉन्यूमेंट के रूप में घोषित किया गया है किस देश में है? तो नेपाल में। याद रखिएगा पदांग जिसे राष्ट्रीय स्मारक के रूप में घोषित किया गया किस देश में स्थित है? नेपाल। सॉरी, यहाँ पे आपको आंसर याद रखना है सिंगापुर। ठीक है, याद रखिएगा पदांग जिसे राष्ट्रीय स्मारक के रूप में घोषित किया गया था किस देश में स्थित है? सिंगापुर आपको याद रखना है। ठीक है, सिंगापुर आपका आंसर होगा, नेपाल नहीं होगा, सिंगापुर होगा। ठीक है, चेहरे की पहचान तकनीक पर आधारित आधारित केंद्र की यात्री प्रसंस्करण प्रणाली का नाम क्या है? इंपॉर्टेंट है, आंसर करेंगे। चेहरे की पहचान तकनीक पर आधारित केंद्र की यात्री प्रसंस्करण प्रणाली का नाम क्या है?
Option A Digi Yatra, option B Bharat Yatra, option C प्रधानमंत्री डिजिटल यात्रा अभियान, option C Bharat face RT. तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए डिजी यात्रा। ठीक है, तो याद रखिएगा चेहरे की पहचान तकनीक पर आधारित केंद्र की यात्री प्रसंस्करण प्रणाली का नाम क्या है? डिजी यात्रा। ठीक है, आंसर हो गया ऑप्शन ए डिजी यात्रा। टी ट्वेंटी क्रिकेट में 600 मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर, इंपॉर्टेंट सवाल है, टी ट्वेंटी क्रिकेट में 600 मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर कौन है? पूरी दुनिया में जितना भी क्रिकेट लीग होता है, ठीक है, जैसे आईपीएल हुआ, जैसे सीपीएल हुआ, ठीक है, बिग बैश हुआ, तो इस तरह का बहुत सारा टी ट्वेंटी का क्रिकेट टूर्नामेंट होता है। और ये जो प्लेयर है, दुनिया में जितना भी क्रिकेट लीग होता है लगभग लगभग ये सभी में खेलते हैं, छोटा बड़ा जितना है सब में, इसलिए ये 600 मैच खेल चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय मैच अभी कम खेलते हैं, लेकिन टी ट्वेंटी जो लीग लीग होता है जो अलग अलग देशों में आयोजित होता है उसमें ये बहुत शामिल होते हैं। तो इस सवाल का आंसर क्या होगा? कायरन पोलार्ड, आप सभी जानते हैं। ठीक है, विराट कोहली इंटरनेशनल क्रिकेट खेलते हैं, इनको टाइम ही नहीं मिलता है इंटरनेशनल क्रिकेट से। रोहित शर्मा इंटरनेशनल क्रिकेट खेलते हैं। रसेल और कायरन पोलार्ड आपको पता होगा दोनों वेस्ट इंडीज़ के खिलाड़ी हैं, एंड्रू रसेल और कायरन पोलार्ड। ठीक है, तो यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा? कायरन पोलार्ड। तो टी ट्वेंटी क्रिकेट में 600 मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर कौन है? कायरन पोलार्ड। और अभी जो आप वेस्ट इंडीज़ टीम देखते हैं वो और भी ज़्यादा मजबूत टीम होगा जब अगर कायरन पोलार्ड, एंड्रू रसेल और भी बहुत सारे प्लेयर हैं वेस्ट इंडीज़ के जो कि इंटरनेशनल क्रिकेट कम खेलते हैं, वो लोग इसी तरह का लीग खेलते हैं। ठीक है, अगर वो लोग इंटरनेशनल क्रिकेट खेलेंगे तो और भी वेस्ट इंडीज़ टीम आपको मजबूत दिखाई देगा। तो इस सवाल का आंसर क्या हो गया? कायरन पोलार्ड। याद रखना है टी ट्वेंटी क्रिकेट में 600 मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर कायरन पोलार्ड। अगला सवाल, कौन सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश स्थानीय कारी कारीगरों के लिए एक समर्पित ई कॉमर्स ऐप विकसित कर रहा है? ठीक है, कौन सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश स्थानीय कारीगरों के लिए एक समर्पित ई कॉमर्स ऐप विकसित कर रहा है? आंसर होगा जम्मू और कश्मीर, ऑप्शन सी। ठीक है, तो जम्मू और कश्मीर में स्थानीय कारीगरों के लिए एक समर्पित ई कॉमर्स ऐप विकसित किया जा रहा है। आंसर हो गया ऑप्शन सी। किस राज्य ने भारत को नंबर एक बनाने के लिए एक राष्ट्रीय मिशन लॉन्च किया है? ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है, which state launched a national mission to make India number one. ठीक है, अगर प्रत्येक भारत का प्रत्येक नागरिक सोच लिया सोच ले कि भारत को नंबर वन बनाना है अच्छे कामों में तो बहुत अच्छा होगा, है ना। तो कौन सा ऐसा राज्य है जिसने भारत को नंबर एक बनाने के लिए राष्ट्रीय मिशन लॉन्च किया है? ठीक है, तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, नई दिल्ली। तो याद रखेंगे भारत को नंबर एक बनाने के लिए राष्ट्रीय मिशन लॉन्च किया है किसने? नई दिल्ली ने, ऑप्शन नंबर बी।
2022 में उत्तर पूर्व ओलंपिक के दूसरे संस्करण का मेजबान कौन सा राज्य है? तो फटाफट आंसर करें, which state is the host of the second edition of the North East Olympic in 2022? तो आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी मेघालय। याद रखिएगा उत्तर पूर्व ओलंपिक के दूसरे संस्करण का मेजबान राज्य कौन सा है? मेघालय। समझ में आया? इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछ देगा एग्जाम में कि उत्तर पूर्व ओलंपिक के दूसरे संस्करण का मेजबान कौन सा राज्य है? तो मेघालय उत्तर पूर्व ओलंपिक के दूसरे संस्करण का मेजबान है, ऑप्शन बी। अगला सवाल, मत्स्य सेतु मोबाइल ऐप के ऑनलाइन मार्केट प्लेस फीचर का नाम क्या है जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया था? तो मत्स्य सेतु मोबाइल ऐप, ठीक है, मत्स्य सेतु मोबाइल ऐप के ऑनलाइन मार्केट प्लेस फीचर का नाम क्या है जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया था? ऑप्शन ए एक्वा बाजार, ऑप्शन बी मत्स्य बाजार, option C fisheries India, option D Matsya Bharat. इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए एक्वा बाजार। तो मत्स्य मत्स्य सेतु मोबाइल ऐप के online market feature market place feature का नाम क्या है? एक्वा बाजार। तो याद रखिएगा मत्स्य सेतु मोबाइल ऐप के ऑनलाइन मार्केट प्लेस फीचर का नाम क्या रखा गया है? एक्वा बाजार, ऑप्शन ए। याद रहेगा मत्स्य सेतु मोबाइल ऐप के ऑनलाइन मार्केट प्लेस फीचर का नाम क्या रखा गया है? एक्वा बाजार। इंपॉर्टेंट सवाल है। अगला सवाल, अंतर्राष्ट्रीय परिवहन मंच आईटीएफ का मुख्यालय कौन सा है? Headquarters of the International Transport Forum ITF, अंतर्राष्ट्रीय परिवहन मंच का मुख्यालय कहाँ पे है आपको बताना है। अंतर्राष्ट्रीय परिवहन मंच का मुख्यालय कहाँ है? ठीक है, तो याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय परिवहन मंच का मुख्यालय है पेरिस में। ठीक है, तो इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट फोरम का मुख्यालय कहाँ पे है? पेरिस में। तो याद रखेंगे अंतर्राष्ट्रीय परिवहन मंच का मुख्यालय पेरिस में है। आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। अगर आपसे पूछे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा बैंक आईएमएफ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, आप सभी जानते हैं वाशिंगटन डीसी। आईएमएफ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वाशिंगटन डीसी। ठीक है, विश्व बैंक का हेडक्वार्टर पूछेगा, विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक, तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर पूछेगा विश्व बैंक, तो विश्व बैंक का हेडक्वार्टर भी याद रखना है वाशिंगटन डीसी। ठीक है, विश्व बैंक का हेडक्वार्टर पूछे वाशिंगटन डीसी, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का हेडक्वार्टर पूछे वाशिंगटन डीसी, याद रखिएगा। ठीक है, तो इस तरह का सवाल भी एग्जाम में आपको देखने को मिल सकता है, इंपॉर्टेंट होता है, पूछता है।
तो इतना ही सवाल था। आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे कि आज का सेशन अगर आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ क्लास को सपोर्ट कीजिएगा, क्लास को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा। साथ ही साथ किसी भी टॉपिक में आपको डाउट होगा तो आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे आप लोग कमेंट अवश्य करेंगे। तो मिलते हैं आपसे अगले क्लास में। आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय बीएसए, धन्यवाद।